नमस्कार दोस्तों मैं जतिन सिंगला मुर्तो स्वागत करदा तो अड़ा बालाज एजुकेशन पॉइंट दे प्राइविट चैनल दे उमीद करदा तुसी सब चंगे होंगे प्यारीच लगे होंगे आज दी क्लास बहुत महत्त पूरण रहना लिए वीडियो नूं एंट तक सुनो पांज मिन्ट लाओ वीडियो दे उत्ते तो नूं पता चले भी क्यों है तो अड़े पेपर वास्ते जुरूरी है इस वीडियो दे वीच पीएस टेट दे 2011 तो लेके 2003 तक लगवग पिछले दास्तो ग्यारा साला दे विच जिनने भी इंडियन पॉलिटी पारतिय राजनीती पारतिय कॉंस्टिट्यूशन पारतिय सविदाहन इनना उत्ते एंची के वाइने उनना नू मैं डिटेल दे विच डिसकस करन जा रहे हैं ठीक है पॉलिटी यह पारतिय कॉंस्टिट्यूशन पी एस्ट दा जएड़ा एसस्टी कंबिनेशन है उस सथ माक्स दाहूंग है ओदे विच नूर्मली थोनू पॉलिटी यह जडी बारा तो नंबर तुसी जुरूर ले लोंगे शर्त किया है कॉपी पैनल लेके बैठना है उन्हीं वीडियो पोस करो कॉपी पैनल लेके बैठो जिन्हीं मैं गल्ला दसां पॉइंट वान पॉइंट टू पॉइंट त्री पॉइंट बनाके नोट करी जाओ ते उनू आये मंतर तुसी पेपर देन जाओंगे तुसी आप देविच फर्क देख लिए हैलो दिस लेच्चर इस प्रजेंटेड बाई मी माई नेम इस जतिन सिंगला नेक्स्ट अगे बार देया है बच्चो इस वीडियो दा जे तौनू पीडिएफ चहीद है या कुछ भी साढ़े चैनल द जग्या मिलूगा ओनू ज़रूर जोइन कर लो वीडियो दे डिस्क्रिप्शन चिते कमेंट बॉक्स जबी तौनू डारेक्ट लिंक मिल जूगा ओभी ज़रूर जोइन करियो पीएस्टेट दा स्पेशल टेलीग्राम चैनल है ओदे वीच असी टाइम टू टाइम फ्री द मेराथॉन क्यों कर आ रहे हों बच्चो पिछले साल में ने पीएस्टेट दे पेपर तो पहला इंडियन जोग्रफी पारतिय जोग्रफी पारतिय पंगोल केलो ओधी मेराथॉन लगाईयां सी लगबग 6 क्लासीज उनना 6 क्लासीज में ने 2011 तो लेके लगबग 2021 तक दे पी वे सिर पेपर सॉल्व करवाय सी जोग्रफी दे ओ भी मैं वीडियो दे स्क्रिप्शन च दे दूंगा ओनू भी चंगी तरह देख लियो पूरी दी पूरी वीडियो अन्त तक सुनो चैनल नो सब्सक्राइब जरूर करियो जी वीडियो पसंद आवे तागे शेर जरूर करि ये दा आईडिया आईडिया की हुंदी है पहली सोच ओक के डेश दे सब्सक्राइब से थाaly शे गीनिटी की अज़त पहलागे अन्व हमक्रोंग को ज़नो चैनल है कि तो जो शाड़ा प्रियंबल है ओफ мой साड़ा शेर च canches फी लेज二 आधा पहलाप dau केन लिच्चो केड़ी यह जी चीज है जो पार्तिय सविदान प्रभाषित कर दिये which gives the definition of indian constitution ते पार्तिय सविदान दी ज़डी definition है प्यारे बच्चो ओ प्रियेंबल टो मिल दिये प्रियेंबल दा original name है object resolution object resolution प्रियेंबल दा original name है object resolution वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एनू पंडित जवाहरलाल नहरू लेके आये सी याद रख्यो पंडित जवाहरलाल नहरू लेके आये सी याद रख्यो पंडित जवाहरलाल नहरू लेके आये सी ते एहें इंस्पाइड है यूएसे दे सविदा आंतो अमरिका दे सविदा आंतो एहे inspired है एही पुछे गया है कि प्रियांबल है जो केड़े देश दे सविदा आंतो inspired है तांसोर आजुगा प्यारे बच्चो डी USA दे सविदा आंतो inspired है तेनू पंडित जवाहरलाल नहरू लेके आये सी कितो USA तो can you calculatearenthood सविदान सभादी तीसरी मीटिंग खोप्रच घल पाल जो मैं समझा रहे हैं सविदान सवादी पहली मीटिंग वोई सी 9 दिसंबर 16 लिन network कि सविदान सवादी दूसरी मीटिंग वोई सी ठीक दो दिन वाद 11 दिसंबर 19 삼 लिन सविदान सवादी तीसरी मीटिंग होई सी 13 दिसंबर 1906 नो सविदान सवादी तीसरी मीटिंग दे विच पंडित जवाहरलाल नहरू ने प्रियम्बल नू टेबल्ड किता सी टेबल्ड करन्दा मतलब किया है सविदान सवाद यगे पेश किता सी एक कोशन बहुत ज्यादा इ अगे रख्या गया सविदान सवादी थर्ड मीटिंग यानि की 13 दिसंबर 1906 अली अली मीटिंग दे विच पहली बार प्रियम्बल नू की किता गया टेवल्ड किता गया ठीक है प्रियम्बल दी पहली लाइन पुछलेंदा की है वी दा पीपल आफ इंडिया असी पार्थ दे लोग वी दा पीपल आफ इंडिया प्रियम्बल दी पहली लाइन है वी दा प्रिपल आफ इंडिया असी पार्थ दे लोग प्रियम्बल दे विच आज तक सिर्फ इक वारी अमंडमेंट हुई है एक कोशन पुछलेंदे ने की प्रियाम्बल दे विच पहली वार या किन्नी वार अमंडमेंट हुई है ता प्रियाम्बल दे विच आज ता किक वार अमंडमेंट हुई है 42nd amendment बियाली मी शोद जोकी 1976 हुई है 42nd amendment 1976 एदे तहत प्रियेंबल चतिन नमे शब्द एड किते गई सी एक कोशन बहुत इंपोर्टेंट है secular यानि की तर्म निर्पक secular socialist यानि की समाजवाद integrity यानि की पाहिचारा याद रखियो प्रियम्बल दे विच ब्याली मी अमंडमेंट 1976 देता है तो तिन शब्द एड़ किते गए सेकुलर सोशलिस्ट इंटेग्रिटी एक कोशन आन्द है कि आज तक प्रियम्बल नू तुसी किन्नी वार अमंड किता है ताज तक असी प्रियम्बल नू सिर्फ इक वारी ही अमंडमेंट किती है शोध किता है किनी मी अमंडमेंट रही ब्याली मी अमंडमेंट रही 1976 अगली जद ब्याली मी मंडमेंट किती सी उस समय परदानमंत्री कौन सी इंद्रा गांधी उस समय परदानमंत्री कौन सी इंद्र गांदी तेजे पुछे आ जावे को समय देश दे रास्ट्र पती सन अली एहमद उस समय देश दे की सं रास्ट्र पती सन वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोश्चन very very important question किर्पय कर्के गली याद रखियो दबारा प्रियांबल साथे सवी दाहन्दा पहला पेज है ये साथे सवी दाधी definition है ये साथे सवी दाहन्दी introduction है मुढली जानकरी है ये साथे सवी दाहन्दी किया है introduction है याद रखियो this is the introduction of Indian constitution very very important question प्रियम्बल USA तो इंस्पाइड है यह पंडित जवारलाल नहरू लेकिया इसी प्रियम्बल दी पहली लाहिन की है We the people of India USA दे विच अपने प्रियम्बल नू की कहा जान्द है Object Resolution कहा जान्द है What we called preamble in the USA Object Resolution कहा जान्द है किरपय करके गल याद रखियो स्क्रीन शॉट लेलो फटाफट स्क्रीन शॉट लेलो होर भी एक्स्ट्रा बहुत गल्ला दसूंगा मैं जो तुसी याद रखनी है उन USA से दे सवीदा अंतोसी होर की ले है USA से दे सवीदा अंतोसी fundamental rights भी लित्ते ने मौलिक अधिकार उन्हें चीज थो नूँ 90% बच्चया नूँ पता होगी विसाड़े देश दे मौलिक अधिकार USA तो लित्ते ने लेकिन सी टेट आला पेपर चा की पुछदा है सी टेट आला पुछदा है कि USA से दे विच्च fundamental rights किस नाम तो जाने जानद है ता USA से दे विच्च fundamental rights नू बिल ओफ राइट्स केया जानद है की किया जानद है С parrardist मेरा मनना है जो सी ठीय चाऊगा ऑदा जुठ्ठा पी स टीक चाऊगा याद रख्यों जो सी ठीय चाऊए जुठ्धा ही पी एस क्यों होंगा हूंदा है तब फंडामेंटल राइट्स मौलिक अधिकार USA तो लित्ते गई हन लेकिन USA दे विच्च मौली कदिकार यानी की fundamental rights नू बिल ओफ राइट्स दे नामतों जानेया जन्दा है किर्पया करके ए गल जरूर याद रखनी है very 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 important question है हो रसी की लित्त है USA दे सविदान तो USA दे सविदान तो सी supreme court भी लित्त है supreme court पार तरी जड़ी सर्वोच न्याले है दिल्ली आली supreme court एहे USA से दे सविदान तो लित्ती गई है याद रखी हो next होर की लिए USA तो removal of supreme court and high court judges removal of supreme court and high court judges supreme court अते high court दे जड़े जजने उन्ना नू impeachment उन्ना नू हटान दी पर किरिया ये टाइम तो पहला supreme court अते high court दे जजने हटाना है उन्ना नू हटान दी पर किरिया भी USA तो लित्ती गई है fundamental rights भी कित्तो लित्ते गई ने USA तो इंडिया दा जो constitution है और written constitution है पार्त दा जो सविदान है ओ हो लिखित सविदान है याद रखियो पार्त दा जो सविदान है ओ केडा सविदान है पार्त दा सविदान लिखित सविदान है पूरी दुनिया दे विच्छ सब्तो पहला लिखित सविदान USA दासी ता साधे पेपर चोशन हा जान्द है कि इंडियन कॉंसिटूशन दे विच्छ रिटन कॉंसिटूशन दे साथड़ा Constitution भी रीटन है ते पूरी दुनिया दे विच्च सब तो पहला Constitution जो रीटन सी वो भी केडा सी USA ता असी सविदान लिखन दी परेरना जो है ओहो USA तो लित्ती है किर्पया करके एग अल याद रखे हो होर की लित्त है USA तो Independence of Judiciary Independence of Judiciary यानी कि नय पालिका दी अजादी जेडी सड़ी नय पालिका है ओहो कार्च पालिका अते विदान पालिका तो अजाद है साथे सा विदान दे विच्च तिन खंबे होंदेने इंडियन Constitution चे तिन पिलर होंदेने सब तो पहला हुंदा है Legislature जिन्हों तुसी विदान पालिका कहने हो जो कानून बनांदे कम बन दी है दूसरी हुंदी है Executive जिन्हों तुसी कार्ज पालिका कहने हो जो कम कर दी है प्रदान मंतरी राष्टवती मुख मंतरी MLA MP इस सारे कार्ज पालिका दनी तीसरी हुदी है जुटीशरी जीनूँँणी नियाएइपालिका कहनों ता साइडी नियाएपालिकानू कार्जपालिका यानि कि एग्जेक्योटिव अठेविदान पालिका यानि कि याद रखी हो क्लियर है हो राजो गे हो राजो एक्स्ट्रा चीज हो रापा की लिख साग दिया हो देख लेनिया ठीक है वोटिंग एज पहला पार्तिय सविदांच वोट पांदी उमर एक कोशन ना पी एस टेट ने पुछ पुछ के कसा आता जी मैं आप अब रश मार मार कपड़ा कसा दिन्या पहला वोटिंग एज 21 साल हुंदी सी उन वोटिंग एज 21 साल तो हटा के किन्ने साल कारदिती गई ठारा साल ठीक है ता कोशन होगा पार्तिय सविदांच वोटिंग एज 21 साल तो कटा के ठारा साल केड़ी अमंडमेंट दे रहीं कित्ती गई ए कित्ती गई 61st अमंडमेंट 1989 उन्नी सो उन्नानमे दे विच्छ 61st यानि की काट मी शोध परकीरिया रहीं वोटिंग एज नू 21 साल तो कटा के ठ सारा साल कित्ता गया ते जद हे परकीरिया कित्ती गई परदानमंत्री कौन सी राजीव गांदी उस समय देशदे परदानमंत्री कौन सन किर्पय करके याद रख्यो उस समय देशदे परदानमंत्री राजीव गांदी सन वेरी वेरी इंपोर्टेंट वेरी वेरी इंपोर् केंदा जी we have borrowed directive principle of state policies from the which country directive principle of state policy याने की राजदी नित्ती अते निर्देश दे सिदांत directive principle of state policy दा मतलब है राजदी नित्ती अते निर्देश दे सिदांत directive principle of state policy असी लित्ते ने आयर्लेंड दे सविदांतो पहला कोशिण DPSP is taken from which constitution ता DPSP directive principle of state policy असी आयर्लेंड दे सविदांतो लित्ते हन लेकिन आयर्लेंड ने ओरिजनली DPSP Spain तो लित्ते हैं असी आयर्लेंड दे सविदांतो कॉपी मारे है या इंस्पायर ते आयर्लेंड ने केड़ेश दे सविदांतो लित्ता है Spain दे सविदांतो लित्ता है किरपय करके याद रख्यों next आ जो इंडियन सविदां दा इंडियन Constitution दा पार्ट वान है जो पाग पहला है जो ओदे विच आर्टिकल यानि की तारा इकतो लेके चार तक आंदी है पार्टियस दांदा पाग पहला तारा इकतो चार तक है पार्टियस दांदा पार्ट टू यानि की आर्टिकल 5 तो लेके 11 तक आंदा है ठीक है पार्ति है सबिदा आंदा पार्ट 3 12 तो लेके 16 तक जन्दी है 12 मेंफ altura तो लेके 15 में आर्टिकल तक जन्दी है ठीक है लेकिन जेडा पार्ट फोर है जेडा सड़े को ले पार्ट फोर है ओ आर्टिकल छती तो अकवंजा तक जनदा है ते एहे DPSP बारे दस्त है ता तो अनुए कोशन भी पेपर चाह सकते है कि राजदी नित्य अते निर्देश दे सविदान्त पार्तिय सविदान दे किन में पा सहन किरप्य करके एक अली याद रख्यों DPSP जो है पार्तिय सविदान दे पाग 14 था है पार्ट वान दे विच यूनियन और स्टेट संग अते राज्य यूनियन और स्टेट्स दा जिकर है पार्ट तू दे विच सिटिजन्शिप यानि कि नागरिक्ता दे निज्मा दा व वारे दसदा है किरपय करके याद रखियो पार्ट चार है जो है और DPSP Directive Principle of State Policies वारे दसदा है किरपय करके है याद रखियो important question है असी DPSP कितो लिता है Ireland तो लिता है ते Ireland ने DPSP प्यारे बच्चों कितो लिता है Ireland ने DPSP लिता है Spain तो very very important question next आजो Ireland तो होर की लिता है method of election of Indian president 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 पार्टिय राष्ट्रपती दी चौन पर की रिया next जेडा देश दा राष्ट्रपती हुंद है president हुंद है ओधे कोले पावर हुं दिया है 12 मेंब्रा नू 12 सदस्यानू राज्यसवा दे विच्च नॉमीनेट्ट करन दी त्या अन्स उन्होंनों जो व्यक्ती सादे देश दा राष्ट्रोपती औनू पावर मिल दी यह 12 सदस्य आमानू राज्ये सभा देविच्च अब देअकोर्डिंग मनोनीत कर सकता है। नोमίνेट कर सकता है। अपॉइंट कर सकता है। राष्टपती दी ए पावर जी दे तहत ह हो बारा सत स्य मानूं राज्य सबा दे कर सकते है। आइलेंड तो लित्ती है। आइलेंड तो मेनली तिन चीज्या। लित्तिया ने। । Reiniope The nämlichitated enam custom State powers वसी नमबर 2, method of election of president, राष्ट्रपति दे चुनाब परकीरिया, नमबर 3, राज्यसवा दे बारा मेंबर, जो कि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किते जान देने, यह भी असी Ireland तो लिते ने, DPSP जो असी Ireland तो लिते ने, Ireland ने यह कितो लिते हन, Spain तो लिते हन, very very important question किरपय करके इस गलनू याद रख्या जावे double star लगा लित्ता जावे very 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 important question प्यारे बच्चो very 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 important question clear है जी next article 303 ताली याद रखने एक question पी ए स्टेट चाया हुए है तारा 303 ताली article 303 ताली की कहनदा है कि जेड़ी union है जेड़ी union है यानि की संग है ओदी ओफिशल लेंगवेज हिंदी होगी हिंदी ऐस दा ओफिशल लेंगवेज ओफ यूनियन very very important संग दी अधिकारिक पाशा केड़ी होगी article 343 कहनदा है कि देट ओफिशल लेंगवेज ओफ दा यूनियन विल भी हिंदी पार्तिय सविदान दी किस तारा देता है था हिंदी नू संग दी यानि की पूरे सेंटर गववर्मेंट दी ओफिशल लेंगवेज रिक्लेयर किता गया है यूद दी आपिकल 343 इस्ट बादि का अटिकल याद रखांगे 61 आपिकल 61 तारा का टेजी देशने राष्टपती दी प्रेजिटन आफ इंडिया दी impeachment दी गल कर दिये President of India दी impeachment Now what is impeachment? महादोश परकीरिया देश दे राष्ट पती दे उत्ते महादोश लगान दी परकीरिया Impeachment करन दी जड़ी परकीरिया है उत्तारा 61 दे तहत दसी गी है Very very important question Double star लगाईएगा यहां पे Article 61 of Indian Constitution Talks about the Impeachment of Indian President किर्पया करके इस गल नो पले भन लो Very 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 important question कोई चीज़े दे विच समझ नहीं आरी ता किर्पया करके इनू कमेंट बॉक्स दे विच लिख दो भी सरा चीज़ समझ नहीं आई ठीक है यह समझ आगी ता चुप चाप चाप चाके दा की ले लो Screenshot ले लो की ले लोंगे चुप चाप चाके दा Screenshot ले लोंगे किर्पया करके एक अल भी याद रखे हो Very very important Next आजो बच्चो इक का पा याद रखना है ठीक है जी बस एक्स्टा चीज़ा ता हो राप पह दे विच उनकी याद रखांगे फिर ता जारा डीव दे विच हो चुगा Next आजो अच्छा जी एक कोच्चन चाल दे फिर दे पुछलेंदे ने कि जडी साड़ी Constitution Assembly सी जडी साड़ी सविदान बना अनाली सवा सी Constitution Assembly उस Constitution Assembly दे विच वुमेंस दी संख्या किन्नी सी औरता दी संख्या किन्नी सी ता उस Constitution Assembly दे विच औरता दी संख्या पंदरा सी याद रखियो ठीक है total number of the women in the constitution assembly जिने साधे देश दा सविदान बनाया ता याद रख्यो उस सविदान सवाच औरता दी संख्या किननी जी उस सविदान सवाच औरता दी संख्या याद रख्या जावे ठीक है जी next question अगे बाद देया अगला question है जी nomination member of राज्यसभा by the president taken from the which constitution राष्टपती द्वारा 12 अधस्या नू राज्यसभा देच नाम-जद या न्युक्त करंदी पर केरे देश तो लिद्ती गई है उन्हीं मैं पिछेदास के आया या लिद्ती गई है जी Ireland तो लिद्ती गई है केरे देश तो Ireland तो ठीक है जी हुन साउथ अफरिक्का जे तुसी इंडिया दे चॉंस्टिटिउशन दे चॉंस्टिटिउशन दे चॉंस्टिउशन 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 दे चॉंस् वेरी वेरी इंपोर्टेंट पार्तिय सवीदान दे विच सोध करन दी पर के रिया ठीक है फ्रॉम दा साउथ फ्रिक का वी है वेरी एव टेकन दामन्टमेंट प्रोसेस अफ इंडियन कॉंसिटूशन किरपय करके याद रखियो ते जड़ा amendment process है पारते सविदान दे article यानि की तारा 308 दे विच दस्यागय है very important article एक question पुछ लेंदेने केडी तारा दे तहत amendment process दस्यागय है Indian constitution दे विच ता amendment process दस्यागय है तारा 308 दे तहत हुन राज्ये सवादे विच जिनने भी member हुंदे ने 12 member अनु छड़ के जड़े दूसरे member हुंदे ने ओहो election दे थरू आंदे ने उनना नु एक चुनंदी पर कीरिया है 12 member ता हो ने जिननु राष्टपती आप दे मान दे नाल बिना election लड़े राज्ये सवादे पेज दिन द वास्ते जिनननु की लड़ना पेंदा है election लड़ना पेंदा है ता राज्ये सवादे मेंबरा दा जो election पर की रहे है ओ असी साउथ फ्रिक का तो लित्ती है 12 member नु देश दा राष्टपती प्रेजिदेंट आफ इंडिया नॉमिनेट कार दा है राज्ये सवाद दिस प्रसे साउथ अफ्रिक का तो याद रख्यों क्लियर है फ्रांस फ्रांस तो असी की लित्ता है साधे प्रियांबल दे विच तिन शब्द ने प्रियांबल च तिन शब्द ने लास्ट च च ठीक है that is equality equality liberty liberty fraternity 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 समानता liberty da mark ondai ajadhi fraternity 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 भूस्ष आचाए करके इस गलनु याद रख्या जावे very very important question नेक्स्ट आजू साड़े देश दे विच्छ सिंगल सिडिजन शिप हुन दी है कहरी नाग रिकता ठीक है अमरिका वारगे देश्या दे विच्छ डबल सिडिजन शिप हुन दी है साड़े मुल्क दे विच्छ सिंगल सिडिजन शिप हुन दी है यह जड़ी सिंगल सिडिजन सविदा आंतो लित्ती है single citizenship है जो असी प्यारे बच्चो ओहो असी युक्के दे सविदा आंतो लित्ती है लोकसवा दा जेडा head हुंद है लोकसवा दा head उन्हों असी बोलनेया speaker लोकसवा दे head नू की किया जान दा किया speaker तोफ पोस्ट ओफ स्पिक्कर आफ लोकसवा दे speaker दी out pay ुक्के दे सविदा आंतो लित्ती है है प्रिप्या करके इस गल नू याद रख्या जावे very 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 important question ते paper दे विचे हैं बहुत बारी पुछ्या भी जानदा है ठीक है पूरी दुनिया दे विचे दो त्रिक्चे दी सरकारा हुं दियाने त्या अनल खोपड़े में मेरी गल सुनो पूरी दुनिया दे विचे दो त्रि प्रेजिडेंशियल गौर्मेंट प्रेजिडेंशियल गौर्मेंट यानि की रास्ट्रपती परनाली रास्ट्रपती सरकार एक हुंदी है पार्लियमेंटरी गौर्मेंट पार्लियमेंट गौर्मेंट यानि की संसदिय सरकार प्रेजिडेंशियल गौर्मेंट की हुंदी है जित्थे राष्ट्रपती ने जो कहता वो मंदनाप होगा राष्ट्रपती खुद कानून बना सागदा उन्हों किसी तो पुछंदी लोड़नी एहे यूएसे होंदी है लेकिन जित्थे पार्लियमेंटरी गॉवर्मेंट होंदी है उत्थे तो नू सब कुछ संसदी मंजूर करना पेंदा है ठीक है पार्लियमेंट दे इच्छानुसार करना पेंदा है कोई बिल पास करना है ता उजे पार्लियमेंट जोड़ी मेजूरिटी होगी ता तुसी पास करोंगी ता इंडिया दे विच पार्लियमेंटरी गॉवर्मेंट होंदी है पार्त दे विच संसदिय परनाली हुन्दि है सब्डे उरे सब्टो पावर्फुल रास्टपती परदानमंत्री नि हुन्दा संसध हुन्दि है The most powerful in India in term of the government is the Parliament clear है ता जेड़ी है संसधिय परनाली सरकार है विपार्थ विच सब कुछ संसध दे थ्रू हुगा यह भी आसी form of government संसदिय परणाली परकीरिया एब यसी UK या ब्रिटेन दे सविदान तो लित्ती है किर्पया करके इस गल नू याद रख्या जावे वेरी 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 इंपोर्टेंट कोश्चन वेरी इंपोर्टेंट नेक्स्ट पार्तिय सविदान नू बनांदा सब्तो बद श्रे जानदा है ड्राफ्टिंग कमेटी नू ठीक है ड्राफ्टिंग कमेटी बहुत बहुत कोशन आया बच्चो पीया स्टेट जा ड्राफ्टिं सट आप ड्राफिण कमैटी सेट इंफ आप होई सी उन्त्य अगस्त्त निस वो संताली रूवज्यद भाग जानदाएं निसमत्रफिंग कमैटी धे चैर मैंन याद रंक रहाई अग हैरे अंबेदकर साब, ड्राफ्टिंग कमेटी दे चेर्में सन, याद रख्यों, डॉक्टर बी आर अंबेदकर साब, ड्राफ्टिंग कमेटी दे की सन, चेर्में सन, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, ड्राफ्टिंग कमेटी दे चेर्में होन करके ही, डॉक्टर बी आर अंबेदकर सावनू father of Indian constitution क्या जन्द है ठीक है तुसी किसे बच्चे तो पुछो पी अम्बेदकर सावनू रीज्योधाने मीट कहुता है एक सावीधान आजन्द है में कहके चूह जन्द है नहीं संभिदान नहीं सावीधान नहींर हो gummy जन्रतिक भी खोव्चों परफ्टिपण साव चेयर में होन कारके अम्बेदकर सावनू पार्थिय सविदान आणा फादर के हा जन्द ही इंडिया दा जो constitution है उनु बनान वास्ते दो साल 11 महिने 18 दिन लगेने लगबग 4 लगखर पे दा खर्चा आये इंडिया दे constitution बनान वास्ते लगबग किने लगखर पे दा खर्चा आये चोंट लगखर पे दा खर्चा आये याद रखियो very very important very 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 important clear है जी next अग्गे बाद दिया प्यरे बच्चों होर जो कोई important question तो अनु लगगे तक किरपय करके उनु कमेंट बॉक्स दे विचे लिख दियो मैं तो अनु करवा दूँगा पार्तिय सविदान दे विचे पांच त्रिक्के दी रिट हुन दिया ने अपने को ले जगा बचीनी चलो अगली किसी slide ते कर लांगे रिट बारे ठीक है पहला उरे रिट बारे पढ़ देया रिट्स बारे पढ़ देया रिट्स अपा कहना है पेपर ते रिट पहेगी ठीक है या फिर notification ते रिट पहेगी पहला ता याद रखियो रिट रिट हुन दिया किन याने रि habeas corpus habeas corpus habeas corpus पारते सविदान दी पहली रिट्ट हों दी है habeas corpus फिर यह नरा मतलब समझाओंगा दूसरी रिट्ट हों दी है मेंडा मस मेंडा मस तीसरी रिट्ट हों दी है को वरंटो ऊते हो सुति रिट्ट हों दी है प Profition कि पंजμέ रिट्ट हों दिया है ऌन्हों गोल्लिया ता सिशायर जानत है पर लिखया जानत है seritoria अबदी अबदी प्रननंसियेशन है seritoria seritoria यानि कि सी शौर बोल्या सी शौर जान्द लिखे seritoria जान्द है ये पांचरिट हुन दिया ने पार्तिय सवी दा आंदे विच इनना दा मतलब पुछलेंद है ठीक है सबतो पहला dynasty बीटी ये दा है साउध अबेश कॉर्पस दा मतल हुन दा है तू हैंरा सब्सक्तिय worry लेटी पाशा दा शाभ्ड अउच्वामारीक केडी पाशा द सभ्चक है अदा सब्सक्तियो revols असी तेन्नु आदेश धिन्या, we command you, very very important, we command you, को वरंटोदार थुन्दा है, what's your authority, को वरंटोदार थुन्दा है, what's your authority, तेरी authority की है, तेरी power की है, तेरे को ले किस power देता है, तेहे post आई है, what's your authority, clear है, prohibition दा मतलब हुन्दा है, to forbid, to forbid, अग्गे बदन तो रुकना, to forbid, to forbid, direct मतलब पुछ दा है, पेपर चाओगा, heaviest corpus दार्थु की हुन्दा है, तो अथ लिके हुन्दा है, to have the body, mandamus शब्द दार्थु की हुन प्रोहिबिशन शब्द दार्थु की हुन्दा है, to forbid, ते next, seritoria, या serishor दार्थ हुन्दा है, to be certified, to be certified, या फिर, to be informed, to be informed, उन्द उसी को ओंगे सरे, नू पंजाब बीच दास दो, जवाको रिट दा जनम ही अंग्रेज जीच होया है, तो नू मैं पंजाब बीच की में तुसी बस इनना दे शब्द दा अर्थ याद रखने है, पी एस्टेट दे विचे है आन्द है, that's it, एक कोशन इंपोर्टेंट है, नाल याद रखियो, पार्थ दे विचे एक संस्ता है, नितियायोग, एक कोशन बहुत आन्द है, नितियायोग कद बनिया सी, जिस्थापना कद होई सी, नितियायोग जिस्थापना 1 जनवरी 2015 होई सी, किर्पया करके एक कोशन तुसी जरूर याद रखना ही रखना है, clear है, हुन आन्या मेन कोशन थे, हुन साध्य कोले या चोथा कोशन है, पढ़ लो फड़ा फट, चोथा कोशन है, जल्दी जल्दी पढ़ लो, ठीक है जी, ते दसो मेन नू, बीरा अंसर की या होगा, थो नू दिते एक कमेंट, Concept of Judicial Review, नय पालिका दी पूर्न जांच, Concept of Judicial Review, देखो, Concept of Judicial Review असी यूएस से तो लितता है, Concept of Judicial Review, Independence of Judiciary and the Concept of Judicial Review, यूएस से तो लितता है, Concept of Judicial Review की हुन दा है, बी, जे कोई पार्त दी निया पालिका, चाहे Supreme Court है, चाहे High Court है, ओहो किसे केस्ते अबदा फैंसला दे दिन दिये, ता, ओही संस्था, चाहे सुप्रीम कोट है, High Court है, ओहो अबदे दित्ते होई फैंसले नू, पूर्न विचार कर सक दिये, मतलब वो पत्थर नहीं होगी, जो मैं कहता है, बस नू खतम है, ओहे उत्ते द्वारा विचार ही नहीं हो सकदा, ठीक है, चाहे हो Supreme Court है, चाहे हो High Court है, ओहे विच पूर्न विचार याचिका, यानि कि आप दे दित्ते गई फैंसले नू, द्वारा विचार कित्ता आ जा सके, सोचे आ जा सके, इस प्रसेस और दे कोले माफी शक्तिया हूं दिया, पार्डानिंग पावर, माफी शक्तिया, विच किसे ढिसा रगदा हम द कि कता, रढद कर सकद आ, विचार हम पार्तिग सविदान दीiven exhausted, पार्थेёл sausage ना कि common question in P.S.T.H.T. and C.T. The pardoning power of Indian Constitution by the President of India is comes under the article of 72. देश दे राष्टपती दी माफी शक्तियां जेडिया ने केडी तारा दे अंदर आंदिया ने ताहो तारा तो अडे कोले बहत तर दे अंदर आंदिया ने किर्प्य करके ही याद रखियो नेक्स एक चीज होर जे तुसी रास्टपती बनना है प्रेजिडेंट बनना है तक का टोकाट उमर किन्नी चाहिए दिया पैंती साल जे तुसी वाइस प्रेजिडेंट बनने है ता कटो कट उपराश्च पती बनने है ता भी कटो कट उमर चाही दिया है पैंती साल जे किसे ने राज्य सबादा मेंबर बनने है राज्य सबादा मेंबर बनन वास्ते कटो कट उमर चाही दिया है ती साल लोक सबादा मेंबर बनना है लोक सबादा मेंबर बनना वास्ते कटो कट उमर चहीदी हुन दिया है पची साल जे किसे ने विदान सबादा मेंबर बनना है विदान सबा लेगिसलेचर असेंबली विदान सबा यहाँ कहलो MLA बनना है MLA बनन वास्ते भी कटोकट उमर चाहिए 25 साल देशदे विच MLA बनन वास्ते भी कटोकट उमर किन्नी चाहिए 25 साल इरप्या करके यह घल भी याद रखेंगे वेरी वेरी इम्पोर्टन कोश्छन है क्लियर है जी इस सलाइट ते सब्तों इंपोर्टेंट चीज रिट ने हैं पांज रिट सुन दिया ने हैबियस कॉर्पस जीदा मतलब हुंद है तू है दा बॉड़ी दूसरी रिट है मेंडामस जीदा अर्थ हुंद है वी कमांड यू थर्ड रिट है को वरंटो वाट्स और अथॉर्टी चोथी रिट है जी प्रोहीबिशन तू फॉर्बिड किसे चीज नू अग्य बदन तो रोकना पंजमी रिट है सिशौर या जीनू से ट्रोरियर भी बोल देने तू भी सर्टीफाइड तेनू दस्रिया जानद है या फिर तू भी इनफॉर्म्ड तेनू द ataradadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadad USSR दे सविदान तो लित्ते ने किर्पय करके याद रखियो fundamental duties जद सविदा आंच एड हुई आसी original मूल रूप्च ओ दोनना दी संख्या दाससी at present fundamental duties दी संख्या दास्तो बाद के 11 हो गई है होर असी रशिया तो की की लित्त है असी रशिया तो लित्त है planning commission वैसे ता planning commission इंडियन एकॉनमी दा हिस है पर प्लेनिंग कमिशन चेक कर लियो 2018-2019 पेपर अच प्लेनिंग कमिशन दी डेड़ पुछी गई है ठीक है जी 5 year plan पंच वर्षी योजना 5 year plan यानि की 5 साली योजना 5 year plan ओ भी असी रशिया तो लित्त है 5 year plan पंच साली योजना ठीक है जी ओभी असी रशिया तो लित्त है की की लित्त है fundamental duties ठीक है planning commission 5 year plan प्रियम्बल देविचिक शब्द है justice justice यानि की सबको नियाएं मिलेगा ये justice सब्द भी रशिया दे सविदा आंतो आया चार चिजा fundamental duties भी रशिया दे सविदा आन तो आया ने नंबर टू planning commission योजना योग रशिया दे सविदा ने सार्तो आया है जौसफ स्टैलिन लेके आया सी रशिया दे विच्च जौसफ स्टैलिन नाम रख डिक्टेटर हुए है दुनिया दा सब तो बड़ा डिक्टेटर हुए है जौसफ स्टैलिन एदा कंसेप्ट सीगा planning commission 5 year plan असी इंडिया दे विच्च वमी कॉप्पी मारे हु सfr बरी विच्च वेर वेरी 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 इंपॉर्टनन राकुंत कॉट्उटर कलियर है जी आई होप इन निक गल्ट उन्नुघ जरूर कलियर होगी होगी थोड़े पेपर दे विच्च सार सी ज्या important ने खत्या ख然后 सी च्रो्ट भीड रख छी हो नीधा भी न हीद depends शान है अग्या आजो कोर आजो देश दा जेडा रास्टपती हुन दा है प्रेजिएंट एने को लिक पावर हुन दिया है जिनू बोल देने ओडिनेंस पावर अध्या देश प्रेजिदेंट दी ओडिनेंस पावर एदा आर्टिकल याद रखे हो तारा 123 देश दे रास्टपती दी ओडिनेंस पावर दा ओडिनेंस पावर ऑफ इंडियान प्रेजिदेंट इस कम्स अंडर दा आर्टिकल ओफ 123 आर्टिकल एक्सो तेई अंडरांदी है ते जड़ी रास्टपती दी ओडिनेंस पावर अध्या देश नू जारी करन दी शक्ति है एह government of India act पार्तिय सरकार कानून 1935 दे तहत लित्ती गही है जे उन्थो नू पार्तिय सरकार कानून 1935 नहीं पता मतलब तुसी ना modern history चाजनाल पड़ी है ना तुसी Indian polity चाजनाल पड़ी है पुल जो थोड़ा PS that clear है उरी video खतम कर दो जे थोनू government of इंडिया एक 1935 नहीं पता बिल्कुल भी नहीं पड़ेया फे नहीं थोड़ा पेपर कलीर होंदा गरंटी है ठीक है क्योंकि यह पॉलिटी थे मॉडरन हिस्ट थेक बहुत इंपोर्टन कंसेप्ट है द्वारा सुलो देश ना जड़ा राश्चुपती होंदा है ओदे को लेक पावर होंदी है ओहो बिना किसे पार्लियमेंट तों पास करवाई किसे भी कानून नूँ छे महिन्या वास्ते देश्च लगू कर सकते है बिना संसद्धी मंजूरी दे किसे भी कानून नूँ बदोबद छे महिन्या वास्ते लगू कर सकते है राश्ट्रपती दी इस इस दीपावर नै पार्तिय सरकार कानून Government of India Act उन्नी सो फैंथी्टी तो लिखता गे Government of India Act Indian Constitution दा biggest source है Indian Constitution दा पार्तिय सबीद अन दा सब्तो वड़्ड़ा source है Indian Constitution दा सब्तो वड़्डा source है ова निदम नम्टिस वीद अन दा लग गग 75 परेसेंट हिशा इसी कानून दे अंडर आया हुए है Government of India Act 1905 is the largest source of Indian Constitution साथे सवी दा आन्दा 75% हिस्था comes from Government of India Act 1905 ते जडी Government of India Act 1905 है एहे Simon Commission दी रिपोर्ट देदा इसी Simon Commission रिपोर्ट याद रखना है Modern History दा कोशन नाल दासता चार कोशन दासते वीडियो नूँ पोज करो सबर नाल देखो एओ गल्लाने जो हरिक टीचर नी दासता मो ठीक हो पड़ीच पालो मैं थो नूँ की कि है कि पार्तिय सवी दा आन्दा biggest source सब तो बड़ा हिस्सा केडे कानून दे तहत बने है Government of India Act 1935 दे तहत बने है Government of India Act 1935 है जड़ा एदे विचो ही रास्टपती दी अध्यादेश ओर्डिनेंस पावर नू लित्ता आगे है क्लियर है रास्टपती दी जड़ी ओर्डिनेंस पावर है और बदवद किन्य मीन लगून दिया है छे मीन लगून दिया है Government of India Act 1935 जो है ओहो केडी रिपोर्ट ते अधारित सी साइमन कमिशन दी रिपोर्ट ते अधारित सी किर्प्या करके इस गल नू याद रखे हूं क्लियर है Next हो राजो अगर असी इंडिया दी पार्लियामेंट च इंडियन पार्लियामेंट च पार्ट दी संसद्धे विज किसे बिलनू पास करना है बिलनू की करने, पास करने, तब बिलनू पास करन वास्ते तिन रीडिंग्स लाग दियाने, एक कोशन आन्दा है, किसे भी सविदा आन्दे तहत, बिलनू पास करन वास्ते किन या रीडिंग्स लाग दियाने, तिन रीडिंग्स, पहला हुन दिया है फस्ट रीडिंग, फेर हुं दिया है second reading सविधान थ है तहत संसदे विच्च भिल नुपास क्रंदीया किनिया स्टेज्जा हुं दिया ने तिन स्टेज्जा हुं दियाने ठीक है पहली रीडिंग दूसरी डींग ते तीसरी डीडिंग टोटल किनी reading हो गिया थर तिन रिडिंग हो गिया किर्पया करके इस गाल नूँ याद रख्या जावे very very important question next प्यारे बच्चो अग्गे बार दिया we have borrowed the parliamentary system संसदिया पर नाली असी किस देश दे सविदा अन्तो लित्ती है उन्हीं मैं पिछे डिटेल च दासके आया कि संसदिया पर नाली असी ब्रिटे अन्तो लित्ती है Russia हो या चाहे अमेरिका हो गया इन्ना च प्रेजिडेंशिल गौर्वर्मेंट हों दी है प्रेजिडेंशिल यानि कि रास्टपती सब तो जादा पावर है प्रेजिडेंशिल गौर्वर्मेंट हों दी है ठीक है अमरिका दे विचोन इलेक्षन होन आले ने फिलाल दीकडी अमरिका दे रास्टपती ने जो बिडन जो बिडन ठीक है रशिया दे रास्टपति ने फिलाल दी कड़ी विलादमीर पुतिन एता अगले 15 साल जानदा नी ते जो बिदन मेरे ख्याल चाहनदा नी डोनल्ड ट्रम्प दवारा होगा विलादमीर पुतिन विलादमीर पुतिन रशिया दे प्रेजिडेंट नी क्लियर है जी नेक्स्ट अगे चल दिया पैरे बच्चों अगे उन्हेरे विच्च पाई तिन चार चिज्जां जो तुसी एक्स्ट्रा याद रखनिया ने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ने ठीक है की की याद रखोंगे सुनो फिर मेरी गल राम नल प्यार नल सुनो इक याद रखना है सरकारीया कमिशन बहुत इंपॉर्टेंट है सरकारिया commission पता नी PA beni estate ने किनi भार पुचलिया सरकारिया commission सरकारिया अयोग सरकारिया commission June 1983 छो बनिया सरकारिया commission was formed in the year of June 1983 23 सरकारिया आयोग दे तिन मेंबर सी ते आनना सुनलो बहुत इंपोर्टेंट है बहुत बार पेपर चांद है सरकारिया कमिशन दे तिन मेंबर सी पहला डॉक्टर आर सेन, डॉक्टर आर सेन ठीक है नेक्स्ट सी बी सिवारमन, दस सुंगा भी की कम कर दी सी है आयोग, बी सीवारमन ते तीसरा सी गा जी तो आदेको ले दैड इस यौर आर एस सरकारिया आर एस सरकारिया ते एहे इस आयोग दे हैडसन, त्यार नल सुनो बहुत बार पी स्यम्त давайте होलीTION थंडा सरकारियों कंशन बने जून sont act रासिच सरकारिया योग दे किन्य Annason 13 ड़ॉकटर रार सेन बिस्यवारमन आर रैसस आर्म सरकारिया इस आयोंग दे चेरमेन कहलो या है डियुसेट्यर के लो थीक ओ और कमकी सिप्स 바29 कि किस तरिखे दी नाल सेंटर अते state government केंदर सरकार अते राज्य सरकार दे विच जेड़े relation ने उन्ना नू इंप्रूव किता जा सके किस तरिक्के दे नाल राज्य सरकार अते केंदर सरकार दे विच जेड़े relationship ने उन्ना नू इंप्रूव किता जा सके बहतर किता जा सके इसलिए सरकारिया योग बनिया सी very very important clear है तू examine the center and state relation के इंदर अते राज सरकार दे बिचाले जो relation ने उन्हानों examine करना सी उन्हानों analysis करना सी ते किस तरिके नाल उन्हानों improve किता जा सकता है एदे बारे दसना सी clear है याद रखियो ते सरकारिया कमिश्ण ने थ्री लेंग्वेज फॉर्मूला दिता सी असी सारे जर दसमी बार्मी तक पड़ेया थ्री लेंग्वेज फॉर्मूला दे अंडर पड़ेया असी English compulsory सीगी साढ़े को ले हैंगी सी कि नहीं दसमी तक फेर Hindi compulsory हुंदी सी पंजाबी मधर टंग मरती हुंदी मघर टंग ठाह्तरी अंडर को दसमी निंजवक्त आपद पलन दसमी तक हर एकिक छीवेज्वम सर्कारीय कमिश्ण ने थी अचेरी ही के आधने याद याद रखियो इक पुछ्छा जानता है जी मंडल कमीशन, very important, मंडल कमीशन, बोट बार आया है, P.S. टेट जा, मंडल कमीशन, मंडल कमीशन, 1979 चे बने या सी, इनू बनाया सी जंता दल, जंता दल सरकार ने, ठीक है, जंता दल सरकार दे उस समय है दसी मुरार जी दे साई, very important, very very important, याद र मंडल कमीशन, 1979 चे बने या सी, जंता दल सरकार ने बनाया सी, मंडल कमीशन क्यों बने या सी, कि जड़े O.B.C. ने, अधर बैकवर कास्ट दे लोग ने, इना नू प्राइवेट अते सरकारी नौकरिया दे विच, इना दी रिजर्वेशन बदा ही जावे, रिजर्वेशन इनक्रीज करन वास्ते, पर एना दा बहुत जादा विरोध होया सी, ठीक है, ते फिर फाइनली मंडल कमीशन दी जड़ी सफार्शा सी गिया, वो वापिस लेलितियां गिया सी, असल दे विच, मंडल कमीशन दे जो चेर्मैं सी होना दा नाम सी, B.P.Mंडल, B.P.Mंडल, B.P जी दसाई परदान मंत्री सी, क्लियर है, ते इस कमीशन दा नाम सी मंडल कमीशन, एहे पार्त विच ओ भी सी, अधर बैकवर कास्ट दे बच्चया नू, या लोगका नू, जरवेशन जादा तो जादा कीमे दित्ती जा सके, एदे बारी गल कर दी सी, किरपय करके, इनिक ग बंगाल, बंगाल दा पर्मानेंट बंदोबस्त, केड़े एर्च होया, स्थाई बंदोबस्त, 1793, पी एस्टेट च तिन बारी पुछे गया, दा पर्मानेंट बंदोबस्त ऑफ बंगाल, पर्मानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, बंगाल दा स्थाई बंदोबस्त, 1793 होया कि ने किता सी Lord Cornwallis Lord Cornwallis ने बंगालदा स्थाई बंदोवस्त किता सी बहुत वार ही कोशन रिपीट होया है किर्पया करके इस गलनू याद रखे हो किर्पया करके इस गलनू याद रखे हो clear है next RS माज़ दी स्थापना PS टडच पुछे गया RS माज़ दी स्थापना कद होई सी थारा सुपचत्तर RS माज़ दी स्थापना कद होई सी in which year RS माज़ वास फॉर्मड RS माज़ वास फॉर्मड in the year of 1875 किर्पया करके एक कोशन भी याद रखे हो बहुत वार पुछे गया पूना पैक्ट कद होया सी इकना मेंने वीडियो करवाई हुई है एक वीडियो करवाई हुई है अड़तालिमिंट दी है पिछले साल कराई सी जिरे बिच मेंने महात्मा गांधी ने जिनने आंदोलन चलाएने जिनने MC के उआएने एक एक चीज डिसकस किती है पिएस्टेट चीक या दो कोशन हर वारी गांधी त्यानत है की लिए ना तोसी महात्मा गांधी पिएस्टेट बालाज एजुकेशन पॉइंट अड़तालिमिंट दी वीडियो होगी ओही देखनी है कोई काटबदाली नहीं देखनी ठीक है ओधे विच में गांधी थे सारे कोशन करायने हो जुरूर देख लिए उन्हीं पूना पैक्ट हुन्द है पूना पैक्ट पूने दा कानून एहे पूना पैक्ट महात्मा गांधी आते डॉक्टर बी आर अंबेद कर दे विचकार हुन्द है 24 सेप्तम्बर 19 32 24 तंबर 1932 पूना पैक्ट होया सी किर्प्या करके एगल याद रखियो वेरी वेरी इंपोर्टंट कोशन वेरी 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 इंपोर्टंट कोशन एक कोशन आ जांदा है कि जद इंडिया नू अजाद्धी मिली वन इंडिया get independence when india get independence who was the prime minister of ingland ingland da prada anamantri koon si jari india nu independence hitti gai clement atlee very important question clement atlee us same ingland da prada anamantri si da when india get independence when india get independence kirpaya karke e question bhi yaad rakhiyo kirpaya karke e question bhi yaad rakhiyo thik hai ji next a question lenya we have the borrowed the concept of liberty equality and fraternity the concept of liberty equality and fraternity the preamble chne tehe tinnon shabda si kitho litte ne france de savidan to litte ne next dekh lai naya asi japan to ki litta hai concept of procedure of law thik hai ji procedure of law kanoon di parkiriya jye koi banda thoi saamne bhi murder kare din da hai thik hai abhi puri dunia ne dekhi hai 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 nal di nal chakke faansi de dho ngi o da kya procedure hai nho polis pakarougi magistrate agge court agge peesh karougi saboot peesh karougi magistrate nho abdi gaal rakhanda moka dauga phir nho saja sanai jau phir nho faansi ditti jau e nho bol de ne procedure of law bhi kanoon di parkiriya follow kitti jan di aarik chiche e aasi japan to litta hai kirpya karke is question nho yad rakhye thik hai next the law on which supreme court work the law on which supreme court work supreme court work jis kanoon de tehet supreme court india cha kaam kaar da hai ho bhi japan to litta hai supreme court US se to litta hai jis kanoon de tehet supreme court kaam kaar da hai o aasi ki to litta hai japan to o aasi ki to litta hai piyare bachyo japan to litta hai kirpya karke egal yad rakhye javei very very important hai yad rakhyeo thik hai pere bachyo thik hai ji thik hai thik hai thik hai very good thik hai ji thik hai agge aajo agge chal deyao un ki aappa yad rakhna hai dhekho indian constitution de vich chae tin list hai hundhiyane pehli hundhiyai list one ehenu bol deyaan union list union list yaa sangh suchhi pher hundhiyai list two ehenu bol deyaan pa state list state list raja suchhi tisari hundhiyai paartiy savi jahan ch list three ehenu bol deyaan concurrent list concurrent list concurrent list yaani ki sima vartiy suchhi sima vartiy suchhi clear hai union list de vich o sari chijja da zikar hun da hai jide vich center government no power hai union list de vich o sari chijja hundhiyai hundhiyai jide vich kalli center government no power hai udha aran de taur te indian army hun army de vich kade koji state government dhakhal dee saak di hai nahi indian railway indian air force indian air lines thik hai tusi kade suchhi hai sune abhi panjab di sarkar ne abhi hawai jahat chalata lokkha baas te tukki airlines center government da muddha hai thik hai usi tarikkenal state list de vich o sari chijja hundhiyai joh state government de hath chene jime police panjab pols transport hai na agriculture de kuch muddhe thik hai te concurrent list chow muddhe hundhiyai jiche center te state dhonho milke kaam kar dhene both important concept daas reha video baddi hai chaya choti hai saalo dho barche dhekho puri dhekhani hai thik hai center te state government dhonho milke kaar dhene onho concurrent list chande ne hudha arandhe torte education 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 tin tin chijja mein daasriya puchhuga thik hai paartya sabidha anchi kiniya list ane tin hai union list union list chaki kye ane tin hai education economic development arthik vikas economic development hai joh state government ati center government dhonho milke kaar dhene acha huni pichhe jhe panchayti election hoke gahine e koshan bhot aandha hai panchayti election kedi list dhah hissa ane ta panchayti election state list dhah hissa ane kolke pijo is ka lho panchayti election is the part of which list panchayti election is the part of state list kirpae karke yad rakhiyo panchayti election kedi list dhah hissa ane state list dhah hissa ane huni yad rakhiyo koshan hao ga union list de vich kinne subject ne ta union list de vich total is is sa mei 100 subject ne matlab 100 ah jhe mudde ne jhe dhe center government de control chane jhe koshan hao ve state list de vich kinne mudde ne ta state list de vich kaart subject ne matlab kaart hai jhe mudde ya pawra ne jho state government de control chane jhe koshan hao ve concurrent list de vich total kinne mudde ne ta concurrent list de vich total bhawanja mudde ne fifty two subject ne concurrent list de vich there are total 100 subject in da union list sixty one subject in da state list and fifty two subject in da concurrent list kirpae karke is galnu yad rakhya jhaave clear hai ji clear hai next agge chalde hai ji agla question which country starter da provision of written constitution kedi country ne sabto pehla likhit savi da aandhi par ki rhea shuru ki itni si das daske mein bolha ho chukkya amerika puri dunia cha constitution piyare bachyo do trikke da hundda hai ik hundda hai written ik hundda hai verbal yaani ki mokhik sabto pehla written constitution si US te da sabto pehla verban constitution si ga UK da bas innik ga li yad rakhyo mokhik constitution UK da si india da constitution mein daas chukkya written hai isse liye likhit savi da aandhi paramparasi kede deshdi savi da aandho lihti hai amerika to chayna to kuchh ni lihtta gal india di hoi rahi ya japan to mein daas chukkya tabachohi saddi mehra thon da part one hai je tushye nuhu likhke padhounge poora ki kakkar likhounge ka dhugata hai toh tina gantte lakkan ge thik hai jhe video pasandhavye mehnu daas diyo phir mein aaj sham noo hi live class polity di hoore le aunga arvizan di likhne visar live class laado chanel noo subscribe juru kariyo thank you so much kariyo bit